गुमला सदर प्रकंट सभागार में शुक्रवार को प्रमुक और उप्रमुक का चुनाव संपन हुआ अधिकारियों की देखरेग में चुनाव की प्रक्रिया शुरू की गई जिसमें नवाडी पंचायद समीती के सदसे करमीला देवी सुला मत हासल कर प्रमुक निर्वाचित हुई जबकि सुम्ती देवी को 15 मत मिले इसी तरह उप्रमुक पद के लिए चार लोग चुनाव मैदान में थे जबकि नीदू कुमारी को 9, रमेश कुमार सिंग को 6 और सुशिला देवी को 2 मत मिले एक मत रद किया गया वही प्रमुक वा उप्रमुक को पद और गोप नियता की शपत दिलाई गई नवनिर्वाचित प्रमुक वा उप्रमुक ने कहा कि उन्हें जो जिम्मेवारी मिली है उस पर खरा उतरने का प्रयास करेंगे साथी सरकारी योजनाओं का लाब अंतिन पायदान तक पहुचें इस दिशा में प्रात्मिक्ता के साथ कारे किया जाएगा मौके पर नवनिर्वाचित सभी पंचाज समीती सदस्य के अलावा अन्ये लोग मौजूद थे अपने राजिस जुड़ी हर ताजा खबरों के लिए आप हमें सब्सक्राइब करें साथी वेल आइकन बटन दबाना ना भूलें